आ रहा है खुशबू और शबाबों का मौसम, सर्दी में गुलाबों का मौसम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. Friends देखिए, ये मेरे पास एक Deshi Rose का प्लांट है। अच्छा, कलियों पर आ चुका है क्योंकि थोड़ी थोड़ी सी प्रूनिंग हमने कर दी थी, लेकिन अच्छे से फूल नहीं आ रहे इसमें। तो ऐसे में प्लांट भी इतना बुशी नहीं है कि बहुत अच्छा हेल्दी सा हो, ख़राब सा है। तो फिर इसको हमें हेल्दी बनाना है। पहले तो प्लांट को ग्रोथ पर लाना है और फिर जब अच्छी सी ग्रोथ होगी, ज़्यादा सी टहनियाँ होंगी और ग्रीन ग्रीन लीव्स भी होंगी, तब ये इंशाल्लाह ब्लूमिंग भी बहुत बेहतरीन करेगा। तो मुझे जो काम ज़रूरी लगे वो मैं अप्लाई करने वाली हूँ कि क्या-क्या इसके साथ करना चाहिए। और कुछ फर्टिलाइज़र भी बेहतरीन से मैं दूँगी, लेकिन मार्केट से लाकर नहीं, घर से ही मैं फर्टिलाइज़ करूँगी इसको। तो उसके लिए पहले तो ये नाइन ओ क्लॉक इसमें लगा हुआ है और ये ब्लूमिंग इसकी भी ख़त्म हो गई है, लेकिन अगर दोबारा से इसकी रिपोर्टिंग की जाएगी और नई मिट्टी में लगाया जाएगा तो ये वापस फूलों पर आएगा। अभी एक दो महीने इसमें फूल और आएंगे भी, बहुत सर्दी तो है नहीं जो मैं इसको हटा कर रख दूँ, फेंक भी मैं नहीं सकती इसको क्योंकि ये मेरा बहुत प्रिय प्यारा सा पौधा है। तो यहाँ पर जो पहली टहनी थी वो असल में ज़्यादा गर्मी में जल गई, इस पर फ्लावरिंग हो रही थी। जब ये जल गई तो मैंने सोचा कि चलिए इसको कुछ दिन में रखा ही रहने दूंगी। चाहती तो मैं बारिश में इसकी प्रूनिंग वगैरह करती, लेकिन मैंने की नहीं। मुझे ये लगा कि चलिए सर्दी ही आ जाने देते हैं, तब तक इसको रोक कर रखते हैं, बचा कर रखते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि ये बारिश की वजह से चला जाए या गर्मी में तो आधा पर्दा जल ही गया था। तो जितनी सूखी टहनियाँ थी और जो नहीं भी सूखी थी, हल्का हल्का सूखी येलो येलो हो गई थी, तो वो बेजान सी लग रही थी, मैंने उनको कट करके हटा दिया है। और यहाँ से जहाँ से कट किया है वहाँ एलोवेरा जेल लगा रही हूँ ताकि यहाँ से फंगस ना क्रिएट हो। और फिर एक ही टहनी रह गई है अब, इसमें बहुत महीन महीन पतली पतली सी टहनियाँ हैं, पत्ते हैं और कलियाँ भी बन रही हैं, ऐसा नहीं कि कलियाँ नहीं बन रही हैं। तो मैं इनको भी हटा दूँगी। अगर मैं आज छोटी छोटी कलियों का इंतज़ार करूँगी और लालच करूँगी तो फिर ये बड़े फूलों पर नहीं आ पाएगा। तो इसके लिए मैंने इसकी इन टहनियों को भी प्रून कर दिया। क्यों? क्योंकि जो महीन महीन टहनियाँ होती हैं ना, वो असल में बड़ा फूल नहीं दे पाती हैं, क्योंकि वो ख़ुद कमज़ोर होती हैं तो बड़ा फूल कहाँ से देंगी। इसलिए महीन महीन टहनियों को मैंने कट कर दिया है। अब जो पेंसिल जितनी टहनी बची है उस पर रीशूटिंग होगी, मतलब वो जो लाल लाल पत्तियाँ आती हैं ना, शूट्स न्यू न्यू, उस पर बेहतरीन ग्रोथ होती है। तो अब मिट्टी पर काम, पौधे पर हो चुका, अब जड़ों पर भी हम काम कर लेते हैं। अच्छा, मैं रिपोर्टिंग नहीं करूँगी, इसको निकालने के बाद जड़ें वगैरह ट्रिम व्रिम नहीं करूँगी, ऐसे शौक में भी जा सकता है और लंबा टाइम ले जाएगा। इस वक्त सिर्फ फर्टिलाइज़र की मुझे लगता है इसको ज़रूरत है। तो मैंने मिट्टी को खाली कर दिया, बस दो इंच की मिट्टी नीचे रहने दी है। और उसके बाद यहाँ नाइट्रोजन बेस खाद, यानी कि मैंने गोट पूप लिया है, गोट मैन्योर, और लिया है राइस हस्क। राइस हस्क जो कि थोड़ा सा नमी बनाए रखता है, आजकल धूप बहुत तेज़ है। फिर यहाँ पर है मेरे पास अनार के छिलके और ये अंडे के छिलके जो कैल्शियम का सोर्स है, और अनार में तो आप जानते ही क्या क्या विटामिन्स होते हैं। फिर पूरा एनपीके, नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस, यानी कि प्याज के छिलके, और साथ में यूज्ड टी लीव्स यानी कि चाय की पत्ती जो उबालने के बाद हम पत्ती छान कर निकाल लेते हैं ना, उसको मैंने धूप में सुखाया हुआ है और एक मुट्ठी के करीब है। तो बस इन सबको मैं मिक्स कर दूंगी मिट्टी में, और बाकी थोड़ा सा गोट मैन्योर मैंने और लिया है, उसको मैं यहाँ नीचे भर रही हूँ क्योंकि मिट्टी मुझे कम लगी। तो ये जो गोट पूप है वो धीरे धीरे डिकम्पोज होकर बढ़िया मिट्टी को पोरस भी रखेगी, एरेशन भी काफ़ी अच्छा रहेगा। और मिट्टी से बाकी मैंने जो मिलाया है एगशेल से कैल्शियम सब कुछ मिलने वाला है इस प्लांट को, और कुछ दिन में इंशाल्लाह ये बढ़िया सा ग्रो करेगा। वाटरिंग मैं कर दूंगी और फिर इसको कुछ दिन शेड में रखूँ, और फिर इंशाल्लाह इतना फर्टिलाइज़र देने के बाद और सॉइल को गुड़ाई करने के बाद, प्रूनिंग करने के बाद बेहतरीन से जब रिज़ल्ट आएंगे तो अपडेट शेयर करूँगी। लाइक शेयर एंड कमेंट। अल्लाह हाफिज़।